Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिव मिश्रा और यहां पे मेरे प्यारे बच्चों NCERT class 12th biology का हमारा Chapter 1 है। जी हाँ, एक ही वीडियो में आपका पूरा का पूरा इसमें जीवों का जनन हम आपको ख़त्म करने वाले हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, यही आपसे रिक्वेस्ट है। अगर आपको पूरा पूरा जीवों में जनन का नोट्स चाहिए 11 से 16 चैप्टर तक, तो आप हमारे यह व्हाट्सएप नंबर अस्सी इक्यासी बत्तीस तीस इक्यासी पर आप हमसे आके नोट्स बाय कर सकते हैं। और इस वीडियो में मेरे प्यारे बच्चों पूरा का पूरा जीवों में जनन जनन जो हमारा Class 12th Biology है इसको हम आपको समाप्त करने वाले हैं। और ऐसे वीडियो पाना है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। वैसे भी आपको पहले जो इसका पूरा पूरा NCERT class 12th biology का सिलेबस समाप्त कर दिया गया है और दोबारा हम इसको और अच्छी तरीके से आपको मेरे प्यारे बच्चों अपलोड कर रहे हैं और इसमें सुधार करके, ताकि आप नीट प्लस बोर्ड, जी हाँ इसमें बोर्ड और नीट दोनों कवर हो जाएगा आपका, कोई एक नहीं बल्कि दो दो नीट और बोर्ड दोनों इसमें आप कवर कर सकते हैं। अच्छी तरीके से अपने आप तैयारी कर सकते हैं। और पूरा का पूरा इसमें जीवों में जनन जो Reproduction in organism है उसका पूरा का पूरा मेरे प्यारे बच्चों समाप्त किया गया है। ठीक है, तो सबसे पहले बात आती है जनन। देखिएगा जीवों में जनन में जो सबसे पहले बात क्या आती है, जनन आती है। आखिरकार ये जनन होता क्या है, तो जनन देखिए तो एक ऐसी जीवन प्रक्रिया है, जनन जो है एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें जीव अपने समान संतति उत्पन्न करता है या फिर संतानें उत्पन्न करता है। ठीक है, तो जनन हमारी एक ऐसी प्रक्रिया होती है या फिर जीवों का अपने समान संतानें उत्पन्न करने की क्रिया को भी हम लोग क्या कहते हैं मेरे प्यारे बच्चों, जनन ही कहते हैं। अब बात आती है जब जीव जन्म होता है तो उसकी क्या हो जाती होती है, मृत्यु होती है। तो जन्म से लेकर जो मृत्यु तक समय होती है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, जीवन काल कहते हैं, यानी कि लाइफ स्पैन कहते हैं। यानी कि जीव का जन्म से लेकर उसकी प्राकृतिक मृत्यु तक की अवधि या काल को उस जीव का जीवन काल कहा जाता है या फिर जीवन अवधि कहा जाता है। जैसे कि कुछ अगर जीवों की देखें तो जीवन काल निम्नलिखित है, जैसे कि एलिफेंट। एलिफेंट मतलब क्या होती है, हाथी। हाथी का जो जीवन काल कितना होता है, 60 से 70 वर्ष तक होती है। वही रोज़, रोज़ क्या है, गुलाब है। गुलाब की जो जीवन अवधि कितनी होती है मेरे प्यारे बच्चों, 5 से 7 साल तक ही होती है। वहीं पे डॉग की बात करें, डॉग मतलब क्या होता है, कुत्ते। तो कुत्ते की जो जीवन काल कितनी होती है, 20 से 25 साल तक ही होती है। बनाना ट्री, वही केले के पेड़ की बात करें तो इसकी जो जीवन अवधि होती है वो 25 साल तक होती है। काऊ, गाय की अगर देखें तो पच-, 20 से 25 साल होती है। वहीं पे हॉर्स, घोड़े की देखें जीवन काल तो पचास से साठ साल तक होती है। वहीं पे फ्रूट फ्लाई की देखें तो तीस दिन होती है। राइस प्लांट देखें तो तीन से चार महीने होती है, यानी और बनियान ट्री की देखें बरगद की तो दो सौ साल तक होती है। यानी कि बहुत सारे ऐसे जीव होते हैं जीव जिनकी जीवन काल जो होती है अलग अलग प्रकार की होती है। अब आती है जनन की विधियाँ। तो जनन हमारी दो विधियों से होती है। पहली होती है लैंगिक जनन, दूसरी क्या होती है लैंगिक जनन। सबसे पहले बात करेंगे हम लोग लैंगिक जनन यानी कि असेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। तो इस प्रकार के जनन में केवल एक ही जीव या जनक भाग लेता है। अगर अलैंगिक जनन है तो इसमें केवल केवल अकेला एक जीव पार्टिसिपेट करेगा। इस विधि में वयस्क बनने के बाद जीव अपनी हूबहू प्रतिलिपियों के रूप में संततियाँ उत्पन्न करता है। अतः जनक तथा संततियों के बीच आनुवंशिक पदार्थ एवं लक्षणों में कोई अंतर नहीं होता है। अतः इस विधि द्वारा उत्पन्न संततियों को क्लोन कहा जाता है। उसको हम लोग क्या कहते हैं? क्लोन कहते हैं। और यह जनन तीव्र दर से होती है। अगला आता है मेरे प्यारे बच्चों लैंगिक जनन। अब ये लैंगिक जनन क्या होती है? तो इसमें जनन के लिए अगर देखिए तो शरीर में विशेष प्रकार के जननांग होते हैं जो लैंगिक जनन में शरीर की सामान्यतः दैहिक कोशिकाओं से भिन्न प्रकार की दो अगुणित कोशिकाओं का संयुग्मन लैंगिक जनन की आधारभूत क्या होती है? प्रक्रिया होती है। इन अगुणित कोशिकाओं को युग्मक कहते हैं और युग्मक प्रमुख जननांगों अर्थात जनदों की जनन कोशिकाओं में विशेष प्रकार के अर्धसूत्री विभाजन से बनती हैं। इनके बनने की प्रक्रिया को युग्मक जनन कहते हैं। संयुग्मन में भाग लेने वाली दो लैंगिक कोशिकाएं भिन्न प्रकार की होती हैं। एक नर युग्मक कोशिका तथा दूसरी जो होती है वो मादा युग्मक कोशिका कहलाती है। इनके संयुग्मन से बनी द्विगुणित कोशिका को युग्मनज अर्थात जाइगोट कहते हैं। और इसी प्रकार से नई संततियों का क्या होता है? प्रारंभ होता है। और इस विधि से बनी संतति माता पिता से थोड़ी क्या दिखाई देती हैं? भिन्न दिखाई देती हैं। अब आता है मेरे प्यारे बच्चों अलैंगिक जनन। अलैंगिक जनन क्या होता है? तो इसे एकल जीव जनन भी कहा जाता है। जो अलैंगिक जनन को क्या कहते हैं? इसे हम लोग एकल जीव जनन भी कहा जाता है, क्योंकि अलैंगिक जनन में केवल एक ही जनक भाग लेते हैं, क्योंकि इस प्रक्रिया में केवल एक ही जीव भाग लेता है या एक ही जनक भाग लेता है। अलैंगिक जनन की विधियां, तो अलैंगिक जनन में निम्नलिखित विधियां होती हैं, जैसे कि द्विविभाजन, बीजाणु जनन, मुकुलन, कलिका, खंडीभवन और पुनरुद्भवन। इस तने के द्वारा अलैंगिक जनन की विधियां होती है। तो पहला इसमें आता है द्विविभाजन।
तो जनन की यह विधि प्रोटोजोआ संघ के जीवों में मुख्य रूप से पाई जाती है। इस संघ के जीव एक कोशिकीय होते हैं और द्विविभाजन के समय इन जीवों का शरीर सूत्री विभाजन द्वारा दो समान गुणों वाली संततियों में बट जाता है और इस प्रकार संघ प्रोटोजोआ के सदस्यों की प्राकृतिक मृत्यु नहीं होती, परंतु पृथक जीव के रूप में इनका अस्तित्व क्या होता है, समान समाप्त हो जाता है, जैसे कि यूग्लीना और अमीबा इत्यादि जितने भी होते हैं। ओके मेरे प्यारे बच्चों, फिर का आपका आता है बीजाणु जनन। अब ये बीजाणु जनन क्या होता है? तो बीजाणु एक कोश की पतली भित्ति युक्त संरचना है। इनके अंकुरण से नए पौधे का क्या होता है, निर्माण होता है। मुख्यतः कवक एवं शैवाल में बीजाणुओं का निर्माण होता है। उदाहरण के लिए यूरोथ्रिक्स शैवाल में बनने वाले चल तथा अचल बीजाणु व पेनिसिलिनियम कवक में कर्णा इत्यादि जो होते हैं, इनका किसके द्वारा होता है, बीजाणु के द्वारा ही होता है। अगला है मुकुलन। अब मुकुलन क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों? तो इस प्रकार का विभाजन यीस्ट एवं कुछ जीवाणुओं में पाया जाता है। इसमें कोशिका में बाह्य वृद्धि होकर एक या एक से अधिक छोटी रचनाएं बन जाती हैं, जिसे मुकुल कहा जाता है, तथा केंद्रक सूत्री विभाजन द्वारा विभाजित होकर दो भागों में बट जाता है और प्रत्येक मुकुल मात्र कोशिका से अलग होकर ईस्ट की नई कोशिका में क्या हो जाता है मेरे प्यारे बच्चों, परिवर्तित हो जाता है। अगर फिगर आपको बनाना है तो फिगर यहाँ पे दिया गया है, इस फिगर को भी आप बना सकते हैं। फिर आता है मेरे प्यारे बच्चों कलिका। तो कभी-कभी पौधे की पत्तियों एवं तनों के अग्रभाग पर बहुकोशिकीय एवं हरे रंग की रचनाएं निकलती हैं, जिन्हें क्या कहते हैं, कलिका कहते हैं। उदाहरण के लिए फ्लूनेरिया का पौधा जो होती है, इसमें हमारी क्या होती हैं, कलिकाएं पाई जाती हैं। फिर आता है मेरे प्यारे बच्चों खंडी भवन। ये खंडी भवन क्या है? तो इसमें बहुकोशिकीय जनक जंतु का शरीर दो या दो से अधिक टुकड़ों में टूट जाता है और प्रत्येक टुकड़ा पुनरुद्भवन द्वारा एक नई वयस्क संतति में विकसित हो जाता है और तंतुवत शैवाल जैसे कि स्पाइरोगायरा व यूलोथ्रिक्स के पौधे में तथा कुछ अकशेरुकी जंतुओं में खंडीभवन की क्या होती है मेरे प्यारे बच्चों, क्षमता होती है एक खंडीभवन की। ओके, अब यहाँ पे मेरे प्यारे बच्चों है पुनरुद्भवन। तो अमीबा, स्पंज, हाइड्रा, प्लेनेरिया आदि में पुनरुद्भवन की बहुत अधिक क्षमता होती है। यदि इन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में काट दें तो सभी ऐसे टुकड़े जिसमें केंद्रक का अंश भी हो, अंश भी है, वृद्धि करके पूर्ण जीव में क्या होता है, बदल जाता है। वह टुकड़े जिनमें केंद्रक का अंश नहीं होता वह शीघ्र ही क्या हो जाते हैं मेरे प्यारे बच्चों, नष्ट हो जाती हैं।
ओके, चलिए, तो ये जो है मेरे प्यारे मेरे प्यारे बच्चों सभी के सभी याद रखना। अब आपका अगला आता है, पौधे में अलैंगिक जनन को कायिक जनन या कायिक प्रवर्धन कहा जाता है। ठीक है, तो हमारा जो अब आएगा इसके आगे कि कायिक जनन या फिर कायिक प्रवर्धन क्या होता है क्या नहीं, उसको हम लोग कवर करेंगे। ठीक है ना, तो सबसे पहले जानते हैं हम लोग पौधों में कायिक जनन। ये पौधों में कायिक जनन क्या होता है? तो मात्र पौधों के कायिक अंगों द्वारा नए पौधे का बनना कायिक जनन या कायिक प्रवर्धन कहलाता है। इस क्रिया में नया पौधा मातृ पौधे से मातृ पौधे के किसी भी कायिक भाग से बनता है। यह क्रिया निम्न श्रेणी के पौधों में समान रूप से, जबकि उच्च श्रेणी के पौधों में यह केवल निम्नलिखित दो प्रकार से होती है। पहला क्या है? प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन, और दूसरा क्या होते हैं? कृत्रिम कायिक जनन या फिर कृत्रिम कायिक प्रवर्धन। तो सबसे पहले आता है प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन। प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों? इस क्रिया के अंतर्गत पौधे का कोई अंग अथवा रूपांतरित भाग मात्र पौधे से अलग होकर नया पौधा बनाता है और पौधे का कायिक भाग जैसे जड़, तना व पत्ती इस क्रिया के भाग लेते हैं और इसकी विधियाँ निम्नलिखित है, जैसे कि पहला भूमिगत तना। तो तने का मुख्य भाग या कुछ भाग भूमिगत वृद्धि करता है तथा एक प्रकार से भोजन संग्रह करने वाले अंग के रूप में रूपांतरित हो जाता है, परंतु इस प्रकार इस पर कक्षस्थ कलिकाएं मिलती हैं जिससे नया पौधा बनता है। उदाहरण के लिए जैसे आपका क्या होता है, कंद। कंद में हमारा क्या होता है कि आलू के कंद पर आंख मिलती है जिसमें कक्षस्थ कलिका सकल पत्रों से ढकी रहती है और यह कक्षस्थ कलिका अनुकूल समय में अंकुरित होकर नया पौधा क्या करती है मेरे प्यारे बच्चों, बना लेती है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आलू, आलू में क्या निकली है, कलिकाएं निकली हैं, ठीक ना। चलिए अगला आता है प्रकंद। तो यह भूमिगत तना मृदा के भीतर समानांतर एवं क्षैतिज वृद्धि करता है। इस पर पर्व पर संधियां मिलती हैं। ये सकल पत्रों से ढकी होती है जिसे कक्षस्थ कलिका मिलती हैं। इनमें नए पौधे निकलते हैं जैसे कि अदरक, हल्दी इत्यादि में। फिर आता है फिगर बनाना है तो फिगर आप लोग बना सकते हैं यहाँ पे। फिर आता है घनकंद। तो घनकंद क्या होता है, यह भूमिगत तना मृदा में ऊर्ध्व वृद्धि करता है और इसमें परसंधियों पर कलिकाएं पाई जाती हैं जो सकल पत्रों से ढकी रहती हैं और इनमें नए पौधे का क्या होता है, जन्म होता है, जैसे कि अरबी, केसर, वंडा इत्यादि जितने भी होते हैं। यहाँ पे इसका मेरे प्यारे बच्चों फिगर आप लोग देख सकते हैं, अगर बनाना हो तो बना भी सकते हैं। अगला आता है शल्ककंद। तो सकल शल्ककंद क्या होता है, यह तने का वह रूपांतरण है जहां तना अत्यंत छोटा हो जाता है तथा इसके चारों ओर स्थित शकलकंद भोजन का संचय करके रसीले व गूदेदार हो जाते हैं। शकल पत्रों के कक्ष में कक्षस्थ कलिकाएं होती हैं जो नए पौधों को क्या देती है, जन्म देती है, जैसे प्याज और लहसुन इत्यादि जितने भी होती हैं। फिगर यहाँ पे इसको बनाना है तो बना सकते हैं।
अब आता है अर्धवायवीय तना। तो अर्धवायवीय तना क्या होता है? यह तना भूमि के समानांतर क्षैतिज वृद्धि करता है और प्रत्येक पर्वसंधि से जड़ें व प्ररोह निकलती हैं। उदाहरण के लिए जैसे कि अपरिभूस्तारी। अपरिभूस्तारी क्या होती है? यह तना विसर्पी होता है तथा मृदा के बाहर की ओर क्षैतिज रूप से मिलता है। पर्वसंधि की जड़ों से शाखा निकलती है जिससे नया पौधा बनता है, जैसे दूब घास, खट्टी बूटी और शकरकंद इत्यादि जितने भी होते हैं। अगला आता है मेरे प्यारे बच्चों भूआस्तारी। तो भूआस्तारी क्या होती है? तो चलिए देख लेते हैं भूआस्तारी क्या होती है। तो इनमें प्रत्येक पर्वसंधियों से जड़ें एवं वायवीय भाग निकलते हैं। जब भूआस्तारी छोटे छोटे भागों में टूट जाता है तो प्रत्येक वायवीय भाग से नया पौधा बनता है, जैसे अरबी, केला, स्ट्रॉबेरी इत्यादि। यहाँ पे इसका फिगर मेरे प्यारे बच्चों आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे बनाना है तो बना भी सकते हैं। अगला आता है भूआस्तारिका। तो जलोदभिद होने के कारण इनकी पर्वसंधियों का जल निगमन होता होती है। प्रत्येक पर्वसंधियों की से पत्तियों का एक समूह निकलता है और इसके नीचे जड़ों का गुच्छा होता है जो मात्र से अलग होकर नया पौधा बनाता है, जैसे कि जलकुंभी, पिस्टिया इत्यादि जितने भी होती हैं। फिगर यहाँ पे देख सकते हैं। अगला है अंतः भूआस्तारी। तो मुख्य तना मृदा के भीतर क्षैतिज रूप से बढ़ता है। क्षैतिज तने के प्रत्येक पर्वसंधियों से नया पौधा बनकर मृदा की ओर निकलता है, जैसे पुदीना, मिंट, गुल गुलदाउदी इत्यादि जितने भी होते हैं, ठीक ना। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ देखिए एक नया हमारे जड़ के द्वारा निकला हुआ है। अगला है जड़। तो जड़ क्या होती है? कुछ पौधों में जड़ों द्वारा कायिक प्रवर्धन होता है। कुछ पौधों में क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों? अब वो उसका पार्ट समाप्त होने के बाद आ, आ जाएगा आपका जड़। तो मेरे प्यारे बच्चों जड़ क्या होता है? तो कुछ पौधों में जड़ों द्वारा कायिक प्रवर्धन होता है, जैसे शकरकंद, सतावर आदि में जड़ों पर अपस्थानिक कलिकाएं निकलती है, जिससे नया पौधा बनता है और इनके द्वारा हमारा नई संतति का क्या होती है, निर्माण होती है। फिर आती है पत्तियां निकली के द्वारा। तो पत्तियों द्वारा कायिक प्रवर्धन सामान्यतः कम ही मिलता है, जैसे बायोफ्रिलम तथा कैलेंचो में पत्तियों के किनारों पर अपस्थानिक कलिकाएं बनती है, जिनमें छोटे छोटे पौधे विकसित होती हैं। फिर आती है मेरे प्यारे बच्चों प्रकलिकाएं। तो ये प्रकलि प्रकलिकाएं कायिक प्रवर्धन करने वाले जनन अंग हैं, जैसे प्याज, अमेरिकन एलोई आदि में प्रकलिकाएं मिलती हैं। ये मृदा मात ये मृदा पौधे से अलग होकर नए पौधे के रूप में क्या होती है मेरे प्यारे बच्चों, विकसित होती हैं। ओके, अब हमारा है यहाँ पर कृत्रिम कायिक प्रवर्धन, क्योंकि आपको पूरा इस चैप्टर मेरे प्यारे बच्चों मिलने वाला है। एक चैप्टर में ही आपका एक वीडियो में पूरा पूरा पहला चैप्टर कंप्लीट कराया जाएगा। ये कृत्रिम कायिक प्रवर्धन क्या होता है? यह क्रिया मानव द्वारा किया जाता है। इसमें पौधे के कायिक भाग को मातृ भाग से अलग करके उगाया जाता है, जिससे नया पौधा बनता है। इसकी प्रमुख विधियां कलम लगाना, दाब लगाना, रोपण इत्यादि हैं। तो सबसे पहला प्रोसेस आती है मेरे प्यारे बच्चों कलम लगाना।
यानी कि बाय कटिंग। तो इस क्रिया में वांछित पौधे को छोटी छोटी टहनियों में इस प्रकार से काटा जाता है कि प्रत्येक टहनी कक्षस्थ कलिका युक्त हो और यह टहनी कलम कहलाती है। इसे मृदा से आधा गाड़ दिया जाता है, जिससे कुछ दिनों बाद नया पौधा बनता है। कभी कभी टहनी के निचले भाग में वन ए ए अथवा अन्य हार्मोन के उपयोग से जड़ें शीघ्र निकलती हैं। अंगूर, गन्ना, गुलाब, गुड़हल आदि में कलम से ही कायिक प्रवर्धन मेरे प्यारे बच्चों किया जाता है। अगला आपका होता है दाब लगाना। ये दाब लगाना क्या होता है? इस क्रिया के अंतर्गत तने से निकली भूमि के निकट स्थित शाखाओं के कुछ भाग को नम मृदा में दबा दिया जाता है। यहाँ पे नम नम होगा, नम मृदा में दबा दिया जाता है, जहाँ से नई जड़ें निकल आती हैं। इसके बाद यह भाग मुख्य तने से अलग कर दिया जाता है और यह स्वतंत्र पौधे के रूप में विकसित होता है। जैसे कि ये देखिए, इसके कुछ टहनी को झुकाकर यहाँ पे मृदा से हम लोग दबा दिए, ठीक है ना। फिर आता है रोपण। रोपण द्वारा कैसे होता है? इस विधि से पौधे के नई नई किस्में भी बनाई जा सकती हैं। इससे दो अलग अलग पौधे के भागों को जोड़ते हैं, एक सहित जड़ सहित पौधे के कटे हुए तने पर, जिसे स्टॉक कहते हैं, और दूसरे पौधे के प्ररोह का टुकड़ा या स्थान जोड़ा जाता है। दो भिन्न भिन्न पौधे के भागों को इस प्रकार जोड़ा जाता है कि वे एक पौधे के रूप में जीवित रहें, और इस क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? रोपण कहते हैं। यह आम, नींबू, सेब में होता है और इससे स्टॉक कैम्बियम तथा स्थान कैम्बियम को सीधे संकर संपर्क में रखा जाता है, और जिससे नए पौधे नए बनने वाले जाइलम व फ्लोएम एक दूसरे के मेरे प्यारे बच्चों क्या रहे, संपर्क में रहे। इसका फिगर मेरे प्यारे बच्चों घबराना हो तो आप लोग नोट कर सकते हैं। अब आता है मेरे प्यारे बच्चों सूक्ष्म प्रवर्धन। यह सूक्ष्म प्रवर्धन क्या होता है? तो इस विधि में मात्र पौधे के थोड़े से ऊतक से हजारों की संख्या में पौधे को प्राप्त किया जाता है। इस विधि में जिस पौधे से प्रवर्धन करना होता है उसके किसी भाग से ऊतक का छोटा भाग अलग कर लिया जाता है। अब इस ऊतक की हमारा अधर्म परिस्थितियों में भी में किसी उचित संवर्धन माध्यम में वृद्धि कराते हैं और यह ऊतक पोषक पदार्थों का अवशोषण करके क्या करता है, वृद्धि करता है, जिससे कोशिकाओं के गुच्छे बन जाते हैं, जिन्हें हम लोग कैलस कहा जाता है। इस कैलस को लंबे समय तक गुणन के लिए सुरक्षित रखा जा सकता है और आवश्यकता पड़ने पर कैलस का एक छोटा टुकड़ा दूसरे ऐसे माध्यम पर स्थानांतरित कर दिया जाता है जहां यह वृद्धि करके नए नन्हे पौधे के रूप में क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, विकसित होता है और इस पादप निकाल कर मृदा में लगा दिया जाता है और इस विधि में मशरूमों का भी संवर्धन किया जाता है, कुछ इस प्रकार से मेरे प्यारे बच्चों। अब आपका आता है कायिक प्रवर्धन का आर्थिक महत्व, यह जो कायिक प्रवर्धन है इसका आर्थिक महत्व क्या है? तो कायिक प्रवर्धन का आर्थिक महत्व निम्नलिखित है। यह प्रवर्धन की सस्ती एवं आसान विधि है और वृद्धि तीव्रता से होती है इसमें। और तीसरा, बहुत से फलदार वृक्षों को परिपक्व होने में तथा फल लगाने में कई वर्ष लगते हैं, परंतु इस विधि द्वारा एक ही वर्ष में हमारे पौधे पर फल आने लगते हैं। केला, अनानास, गुलाब, अंगूर जिसमें बीज नहीं बनते, कायिक प्रवर्धन ही प्रजनन प्रजनन का एकमात्र हमारा मार्ग होता है जिसके द्वारा उसमें नया पौधा तैयार हो जाता है। इस विधि द्वारा उत्पन्न पौधे रोग रहित होते हैं। दूसरा आता है लैंगिक जनन। ये लैंगिक जनन क्या होता है? जनन की इस प्रक्रिया में नर तथा मादा युग्मकों का निर्माण एकल जीव द्वारा अथवा दो अलग अलग जीवों द्वारा होता है। द्विलिंगी जीव क्या होते हैं? जब एक ही जीव द्वारा नर तथा मादा युग्मकों का निर्माण होता है तो उसे द्विलिंगी कहते हैं। और एक लिंगी जीव जीव मेरे प्यारे बच्चों क्या होता है? जब दो भिन्न भिन्न जनकों द्वारा नर तथा मादा युग्मकों का निर्माण होता है तो उसे एक लिंगी जीव कहते हैं। नर तथा मादा युग्मकों के संयुग्मन से युग्मनज का निर्माण होता है और युग्मनज के विभाजन एवं वृद्धि से नए जीव का क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों? निर्माण होता है। लैंगिक जीवन आरंभ करने से पहले सभी जीव अपने जीवन में वृद्धि की एक नई निश्चित अवस्था एवं परिपक्वता तक पहुंच पहुंचते हैं और जंतुओं में इसे किशोरावस्था और पादपों में इसे कायिक प्रावस्था कहते हैं। ओके, और फिर जंतुओं में जनन प्रावस्था का प्रारंभ उनके बाह्य एवं आंतरिक संरचनाओं में परिवर्तन तथा कार्यिकी में परिवर्तन के पश्चात होता है। इन सभी परिवर्तनों का नियंत्रण हार्मोन एवं एंजाइमों द्वारा होता है। कुछ जंतुओं में जनन प्रावस्था प्रारंभ होने के समय द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का क्या होता है? विकास होता है। नॉन प्राइमेट्स स्तनधारी जैसे गाय, भैंस, चूहा, कुत्ता, चीता आदि में जनन के दौरान ऐसे चक्रीय परिवर्तन होते हैं जिसे हम लोग मध्य चक्र कहते हैं। और प्राइमेट्स जैसे बंदर, हमारा एप्स और मनुष्य में है, हमें क्या कहते हैं? ऋतुस्राव कहते हैं। दूसरा आता है मौसमी प्रजनक। ये मौसमी प्रजनक क्या होते हैं? प्राकृतिक रूप से वनों में रहने वाले अधिकांश स्तनधारी अपने जनन अवस्था के दौरान अनुकूल परिस्थितियों में ऐसे चक्रों का प्रदर्शन करते हैं, इसी कारण इन्हें मौसमी प्रजनक कहते हैं। दूसरा आता है सतत प्रजनक। वे सभी स्तनधारी जो अपने जीवन जनन काल में जनन के लिए सक्रिय होते हैं उन्हें सतत प्रजनन कहते हैं या प्रजनक कहते हैं। फिर लैंगिक जनन की घटनाएं। लैंगिक जनन घटनाएं क्या है? तो लैंगिक जनन की उनकी तीन अवस्थाएं होती है, निषेचन पूर्व घटना, निषेचन और निषेचन पश्च घटनाएं। निषेचन पूर्व घटनाएं क्या होती है मेरे प्यारे बच्चों? निषेचन पूर्व घटनाएं दो प्रकार की होती है, युग्मक जनन एवं युग्मक स्थानांतरण।
पहला आता है युग्मक जनन। ये युग्मक जनन क्या होता है? युग्मक धानी नर एवं मादा दोनों में युग्मकों के निर्माण को युग्मक जनन कहते हैं। ये अगुणित कोशिकाएं होती हैं। अब इसमें आता है समयुग्मक क्या होता है? कुछ शैवालों में नर तथा मादा दोनों युग्मक देखने में एक दूसरे के समान दिखाई पड़ते हैं, इसे हम लोग क्या कहते हैं मेरे प्यारे बच्चों? समयुग्मक कहा जाता है। दूसरा आता है विषम युग्मक। ये विषम युग्मक क्या होते हैं? अधिकांश लैंगिक जनन करने वाले जीवों में आकारिकी रूप से दो प्रकार के युग्मकों का निर्माण होता है, जिसमें नर युग्मकों को शुक्राणु तथा मादा युग्मकों को अंडाणु कहते हैं और यह अवस्था विषम युग्मकी कहलाती है। अब आती है जीवों में लैंगिकता। ये जीवों में लैंगिकता क्या होती है? सबसे पहले आती है द्विलिंगी। तो प्राणियों में नर एवं मादा दोनों लिंग एक साथ एक ही प्राणी में पाए जाते हैं, इसलिए इन्हें द्विलिंगी कहते हैं। द्विलिंगी किस किसको कहा जाता है? जिसमें नर एवं मादा ऐसे होते हैं जिसमें दोनों लिंग एक साथ पाए जाते हैं, जैसे कि ली, लीच और केचुहा में। एक लिंगी जब नर एवं मादा प्राणी अलग अलग होते हैं तब उन्हें एक लिंगी कहते हैं, जैसे तिलचट्टा, गाय, कुत्ता, मनुष्य इत्यादि जितने होते हैं उसे हम लोग एक लिंगी कहते हैं। द्विलिंगी पुष्प क्या होता है? पौधों में नर तथा मादा जो दोनों जनन संरचनाएं एक ही पौधे में पाई जाती हैं तो उसे हम लोग द्विलिंगी पुष्प कहते हैं। फिर आता है एक लिंगी पुष्प। जब पौधों में नर तथा मादा दोनों जनन संरचनाएं भिन्न पौधे पर पाई जाती है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? एक लिंगी पुष्प कहते हैं। अब आता है युग्मक निर्माण के समय कोशिका विभाजन। तो युग्मक अगुणित होते हैं, चाहे अनेक जनक अगुणित हो या द्विगुणित। अगुणित जनकों में युग्मकों का निर्माण समसूत्री विभाजन द्वारा होता है तथा द्विगुणित जनकों में अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा होता है। अब आता है युग्मक स्थानांतरण क्या होता है? तो युग्मक धानियों में युग्मक निर्माण के पश्चात नर तथा मादा युग्मक एक दूसरे के निकट आते हैं ताकि निषेचन की क्रिया संपन्न हो सके और इसे क्या कहते हैं मेरे प्यारे युग्मक स्थानांतरण कहते हैं। और लास्ट पॉइंट आता है निषेचन। ये निषेचन क्या होता है? फिर निषेचन घटनाएं। तो दो युग्मकों के संयुग्मन की प्रक्रिया को युग्मक संलयन कहते हैं, जिसके फलस्वरूप द्विगुणित युग्मनज का निर्माण होता है और इस क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? निषेचन कहते हैं। अनिषेक जनन क्या होता है? जब बिना निषेचन के ही मादा युग्मक से नए जीव का निर्माण होता है तो उसे हम लोग अनिषेक जनन कहते हैं। फिर आता है बाह्य निषेचन। ये बाह्य निषेचन क्या आता है? जब यह क्रिया शरीर से बाहर जल में संपन्न होता है तो इसे हम लोग बाह्य निषेचन कहते हैं। फिर आता है आंतरिक निषेचन। तो यह शरीर के भीतर संपन्न होता है जिसे हम लोग आंतरिक निषेचन कहते हैं। तीसरा आता है निषेचन पश्च घटनाएं। तो वे सभी घटनाएं जो युग्मक निर्माण के पश्चात लैंगिक जनन के दौरान संपन्न होती है और निषेचन पश्चात घटनाएं कहलाती हैं। इसमें हमारे कौन कौन से आते हैं? जैसे युग्मनज और भ्रूणोद्भव। तो युग्मनज क्या होते हैं? जाइगोट। युग्मनज द्विगुणित होते हैं क्योंकि इसका निर्माण दो अगुणित युग्मकों के संलयन से होता है।
और भ्रूणोद्भव क्या होता है? वह प्रक्रिया जिससे युग्मनज से भ्रूण का विकास होता है उसे हम लोग भ्रूणोद्भव कहलाता है। अब आता है अंड प्रजनक प्राणी, तो ये निषेचित या अनिषेचित अंडे देते हैं, जो हमारे अंड प्रजनक प्राणी होते हैं। और सजीव प्रजनक क्या होते हैं? इन प्राणियों में निषेचन अंडा मादा शरीर के भीतर विकसित होकर शिशु का विकास करती है तथा एक निश्चित अवधि के पश्चात प्रसव द्वारा शिशु क्या देता है मेरे प्यारे बच्चों? जन्म देता है। तो यह जीवन जीवों में जनन class twelfth NCERT biology class twelfth मेरे प्यारे चैप्टर वन कंप्लीट है। Reproduction in organism मेरे प्यारे बच्चों पूरा पूरा है और एक प्यारा सा नोट्स आप कंप्लीट कर सकते हैं। नोट्स बाय करना है तो हमारे व्हाट्सएप नंबर अस्सी इक्यासी बत्तीस तीस इक्यासी पर आप लोग मेरे प्यारे बच्चों संपर्क कर सकते हैं। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद। और पूरा वीडियो आपका कंप्लीट हो चुका है, नोट्स प्लेलिस्ट में मिल जाएगा।